हेलो स्टूडेंट्स तुड़े वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट फाइबर तू फैब्रिक यह मारा सिक्स क्लास का चैप्टर नॉमबर थ्री है इसमें हम यह पढ़ेंगे जो हमारा फाइबर मिलता है हमें उस फाइबर से हम अपनी फैब्रिक तक कैसे पहुंचते हैं कैसे बनाते हैं हम चो कपड़े पहनते हैं उसकी क्या इंपोर्टेंट है हमारी लाइफ में वो क्यों इंपोर्टेंट है क्लोट्स जो है वो हमें वैदर चेंजिस के ड्रास्टिक इफेक्ट से बचाते हैं देखो क्लोट्स और मेंली यूज्ज तो प्रोटेक्ट अस फ्रॉम कोल्ड हीट एंड रेन गर्मियों में धूप से सर्थियों में ठंडी हवाओं से और बारिश में हमें बारिश से कपड़े बचाते हैं अगर हम क्लोट्स पैनेंगे तो हमारी बोडी पर इनका डारेक्ट एफेक्ट नहीं होगा सेकंड तिंग जो मॉस्किटो या स्मोल हाउस फ्लाइज वगरा प्रेजेंट होते हैं हमारे चारो तरफ इंसेक्स प्रेजेंट हैं पर उनकी इचिंग से भी हमें ंपोट्स की दोवाड्च करते हैं तो हमारे पास कसी दो इंपॉ3 होग फास इंक्स condition of weather, second it protects us from insects, next आता है fibers to fabric, सबसे पहले fabric क्या होते है, the material that we use for clothing is called fabric, वो material जो हमारे कपड़ों के काम आ रहा है, that we use for clothing, कपड़ों के काम बनाने के काम आ रहा है, उसको बोलते हैं fabric, यह एक definition है जो हम पता होनी चाहिए, इधर, the material that we use for clothing is called fabric, अभी fabric जो है वो बनता किससे है, यह एक पूरा प्रोसेस है, जो हमें समझना होगा, step-by-step, fabric की definition या दी हुई है, a cloth material made by weaving और knitting threads together, वो कपड़ा, जो weaving और knitting, मतलब, बुनाई और सिलाई के द्वारा threads के साथ बनाया जाता है, उसको fabric कहते हैं, हमारी साइकल स्टार्ट होती है, fiber से, fiber जो है, वो हमें कहां से मिल रहे हैं, वो हमें nature से मिलते हैं, यहां हमारे चैप्टर में natural fibers के बारे में बताया हुए, वैसे fiber man-made भी हो सकते हैं, जिनका नाम होता है synthetic fiber, synthetic fiber हम chemicals का use करके अपनी labs में या factories में बनाते हैं, यहाँ पर हम पढ़ेंगे natural fibers के बारे में, यहाँ है कुछ examples दियो है, cotton, wool, silk and nylon are common fabric, यह कुछ fabrics हैं, देखो, एक activity के द्वारा आप fabric के बारे में बढ़ सकते हो, यह activity है, इसमें आपको क्या करना है, कुछ fabric लेने हैं, जैसे की silk, cotton, nylon, polyester, और इनको फिर चेक करना है, यह आप अपने घर पे भी करके देख सकते हैं, इस activity को, पहला में चेक करना है texture, texture, texture क्या होता है, texture हमें किसी भी fabric के smooth और roughness के बारे में बताता है, अगर हम उसे touch करके देखेंगे, तो हमारे हाथ को, हमारी skin को, कैसा feel होता है, उसे touch करने पर, वो बताता है, उस कपड़े का, उस fabric का texture, texture, second होता है appearance, appearance का मतलब वो देखने में कैसा है, shiny है या dull है, देखो, silk जो है, वो कैसा रहेगा, shiny, और cotton थोड़ा सा dull color में मिलेगा आपको, third property है, water absorbing capacity, water absorbing capacity का मतलब, जब हम इन fabric को, water के अंदर dip करते हैं, मतलब भिगो के रख देते हैं, तो कौन सा fabric, सबसे ज़दा water को absorb करता है, इसमें अगर हम देखें, तो cotton जो है, वो सबसे जदा water absorb करेगा, nylon और polyester जो हैं, वो synthetic fabric है, मतलब chemicals का use करके बनाए गए हैं, तो यहनकी water absorbing capacity थोड़ी सी, वीक होगी, as compared to natural fabric, second activity आपको बताती है, to understand what the fabrics are made of, हम इसमें यह देखेंगे, कि fabric जो हैं, वो किस से बने हुए हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक waste cotton का fabric लेना है, वो कपड़ा जो waste है, अब आपको क्या करना है, waste जो cotton का कपड़ा है, वो एक साइड से कट हुआ होगा, आप उसके एक-एक thread को जब निकालेंगे, तो आपको table पे रखकर आप उसे निकालना, तो एक-एक thread जब निकलता जाएगा, तो आपको समझ में आएगा, कि threads को आपस में किस तरीके से, या किस pattern में arrange किया गया था, उनकी arrangement से वो पूरा fabric, वो threads जो है, वो connect हो गया, और वो fabric बन गया, तो हमारा इससे conclusion ये निकलेगा, एक fabric is made of loose threads, called yarns, तो हमारा जो fabric है, वो किस से बना होता है, यान से, यान से मतलब हम यहाँ पर धागा बोल सकते हैं उसे, तो हमारा fabric जो है, वो किस से बनता है, यान से, नेक्स्ट आता है, हमारे पास type of fibers, तुम मैंने आपको बताया था, हमारे पास तो type के fiber है, natural और man-made, man-made को हम synthetic fiber भी बोल देते हैं, the fibers are broadly classified into two groups, these groups are natural fiber and man-made fiber, natural fiber, जो हमें nature से मिलते हैं, तो इनके source क्या होंगे, पहला source है plants और दूसरा है animals, जो हमें plant से मिल रहा है, वो है, jute, wool, silk, cotton, and linen, ये सब हमें, और दूसरे जो types के बताया है, मैंने आपको एनिमल, एनिमल fiber में हमें मिलते हैं, wool, silk, ये natural fibers हैं, मतलब ये हमें nature के द्वारा दिये गए हैं, अगर हम ये देखें कि इनके कौन से part हैं, natural resources जो हैं, उनके कौन से part हैं, जो हमें fiber देते हैं, तो हम देखेंगे, plant में तो है stem, bark, leaf, and seed, जो हमारे plants होते हैं, उनका तना, उनकी छाल, उनकी पत्तियां, और उनके बीच, इनसे हमें fiber मिल सकता है, animals में हमें मिलता है hair और insect cocoon, hair मतलब ship जो होती हैं, या goat होती हैं, उनकी जो hair होते हैं, skin की उपर, उनकी जो hair हैं, उने हम ऐसा fiber यूज करते हैं, और जो silk है, वो हमें silk warm से मिलता है, और silk warm, से पहले स्टेज आ रही है कुकून उसी कुकून को हम बॉइल वाटर में डाल देते हैं जिससे हमें सिल्क मिलता है मैनमेड फाइबर के एक्जामपल दियो हुए है यह लिखा हुआ है यहाँ पर देखो यह मैनमेड फाइबर जो है यह फैक्टरी में क्यामिकल का यूज करके बनाई जाते हैं इसे इनके एक्जामपल है रियोन, नाइलोन, एक्रिलिक, पॉली एस्टर इनकी क्वालिटीज है कुछ, इसलिए हमें ज़रुत पड़ी सिंत्रिटिक फाइबर को बनाने के लिए पहली है देयर वेरी स्ट्रोंग, हमारे नेचुरल फाइबर जो होते हैं उनकी कंपेरिजन में ही ज़्यादा स्ट्रोंग होते हैं अगर आप एक कोटन की शर्ट और एक नायलोन की शर्ट का कंपेर करोगे तो स्ट्रोंग का में कैसे पता चलेगा हम देखते हैं हमने जो कपड़ा लिया हुआ है जो फैबरी के हमारे पास उसकी डूरेबिलिटी क्या है मतलब वो कितने दिन तक चलेगा तो नायलोन की शर् लग जाता है तो वो बहुत एजली रिमूव हो जाता है लेकिन अगर नेचुरल फैबर पर या फैबरिक पर ऐसा कुछ लग जाता है तो उसे निकालने में हमें थोड़ी सी महनत करनी पड़ती है और जब हम इने सुखाते हैं तो दे ड्राइब क्विकली तो वो जल्दी फैबर नेक्स्ट है दे नीड लीटल आयरनिंग एस दे डू नौट रिंकल इजली जो कॉटन है और जो सिंथेटिक फैबर है या नेचुरल फैबर है उनकी अगर हम कंपेर करें आयरनिंग में मतलब हम देखें कि किस पर सिल्वेटें जादा पड़ती है तो हमारे फैबर होते हैं उन पर रिंकल्स नहीं आते हैं उन्हें हमें प्रेस करने की ज़रत नहीं है लेकिन जो नेचुरल फैबर से बने हुए कपड़े हैं उन पर रिंकल्स बहुत जल्दी आजाते हैं और हमें बहुत मैनत करनी पड़ती है उन रिंकल्स को रिमूव करने के लिए यह आग को बहुत जल्दी पकड़ लेते हैं देखो आपने दिवाली का जब सीजन आता है तब सुना होगा नॉर्मली बहुत सारी एडवाइस दी जाती है उस दोरान और उस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के दोरान और उसमें से एक एडवाइस यह भी होती है कि कोई भी सिंथेटिक कपड़े पहन कर ना तो क्रेकर को बस्ट करेगा ना किचन में जाएगा क्योंकि यह जो फैब्रिक्स होते हैं यह फायर को पहुत जल्दी अपनी तरफ अटेक्ट कर लेते हैं और जब भी जल जाते हैं तो यह हमारी स्किन से चिपक जाते हैं और हमारी स्किन से अटेस्ट होते ही यह हमें भी बर्न कर सकते हैं बहुत इसलिए इसलिए दिवाली फ सबसे पहले हमने देखा importance of cloth, cloth की क्या importance है हमारी life में, वो हमें कैसे save करता है, सेकिन हमने देखा fabric के definition, मतलब fabric क्या होता है, वो कपड़ा जिसको seal कर या बुन कर हम अपने पहनने वाले कपड़े बना सके, उसे fabric कहते हैं, फिर हमने अलग-अलग fabrics की quality को compare किया और एक activity की जिसमे हमने देखा कि जो threads होते हैं, उनका arrangement आपस में इस तरीके से होता है, और arrangement से कैसे हम एक fabric को बनाते हैं, उसके बाद हमने types of fabric देखे, दो type के fabric है, natural and man-made, हमने इनके example देखे और इनके source देखे, natural fibers जो हैं, वो हमें मिल रहे हैं, plant और animals से, और man-made fiber हम खुद बनाते हैं, chemicals का use क fiber के factories में, फिर हमने इनकी properties को compare किया, next lecture में हम पढ़ेंगे, हमारे first natural fiber के बारे में, that is cotton